अज का ये दिवस लोक तंत्रे की एक महान परंपरा का महत्पपुन दिवस है शत्रवी लोकसभा ने पांच वर्ष देश सेवा में जिस प्रकार से अनेक वीद महत्पपुन निल्नाय किये अनेक चुनोतियों को सबने अपने सामर्थ से देश को उची दिशा देने का प्यास एक प्रकार सही आज का दिवस हम सब की उन पांच वर्ष की वैचारी क्यात्रा का राष्ट को समर्पी तो समय का देश को फिर से एक बार अपने संकल्पों को लाष्ट के चर्णों में समर्पीत करना यह आफसर है यह पांच वर्ष देश में रिफॉर्म पर्फॉर्म एंड ट्रांस्फॉर्म यह बहुत रहर होता है कि रिफॉर्म भी हो पर्फॉर्म भी हो और हम ट्रांस्फॉर्म होता है अपनी आखों के सामने देख पाते हैं एक नया विश्वास भरता हो, यह अपने आप में सत्रवी लोकसभा से आज देश अनुभव कर रहा है, और मुझे पक्का विश्वास है कि देश सत्रवी लोकसभा को जरूर आशिर्वाद देता रहेगा। इन सारी प्रक्रियाओं में सदन के सभी मानिय सदस्यों का बहुत महत्पपुन रोल रहा है, बहुत पपुन भूमी का रही है, और यह समय है कि मैं सभी मानिय सांसदों का इस ग्रू के नेता के नाते भी और आप सब के एक साथी के नाते भी, आप सबका अभिनंदन करता हूँ विशेश रुपे आदेनिय धेक जी मैं आपके प्रति भी रजय से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूँ पांचो वर्ष कभी-कभी शुमित्रा जी मुक्त हाश्य करती थी लेकिन आप हर पल आपका चहरा मुस्कान से भरा रहता है यहां कुछ भी हो जाए लेकिन कभी भी उस मुस्कान में कोई कमी नहीं आई अनेक भी परिस्थित्यों में अपने भावती संतुलिक भाव से और सच्चे अर्थ में निश्वक्ष भाव से इस सदन का मारदर्शन किया सदन का नेत्र तो किया मैं इसके लिए भी आपकी भूरी भूरी प्रसाउशा करता है आक्रोश के पल भी आए आरोप के भी पल आए लेकिन आपने पूरे धार्य के साथ इन सभी सित्यों को समालते हुए और एक सूझ-बूझ के साथ आपने सदन को चलाया हम सब का मारदर्शन किया इसके लिए भी मैं आपका भारी हूँ अधरिने सभापती जी इस पांच वर्ष में इस सदी का सबसे बड़ा संकट पुरी मानव जातने जेला कौन बचएगा कौन बचपाएगा कोई किसी को बचा सकता है कि नहीं बचा सकता ऐसी वो अवस्था थी आप ऐसे मैं सदन में आना ये भी अपना घर छोड़के निकलना ये भी संकट का काल था उसके बाद भी जो भी नई व्यवस्थाएं करनी पड़ी आपने उसको किया देश के काम को रुकने नहीं दिया सदन की गरिमा भी बनी रहे और देश के आवश्यक कामों को जो गती देनी चाहिए वो गती भी बनी रहे और उस काम में सदन की जो भूमिका है वो रती भर भी पीछे नहीं रहे इसको आपने बड़ी कुसलता के साथ संभाना और दुनिया के लिए गुधान के रुक में अधर ये सभापती जी मैं मानने सांसदों का भी इस बात के लिए अधर आभार वेक्त करना चाहता हूं कि उस कालखन में देश की आवश्रक्ताओं को देखते हुए सांसद निधी छोड़ने के प्रस्ताव मानने सांसदों के सामने रखा और एक पल के विलंब के बिना सभी मानने सांसदों ने सांसद निधी से भूप इतना ही नहीं ताकि देश को भी विश्वास हुआ कि ये सबसे पहले छोड़ने वाले लोग है हम सभी सांसद बिना कारण साल में दो बार हिंदुस्तान के मिडिया के किसी ने किसी कौने में गाली खाते रहते थे कि ये सांसदों के इतना मिलता है और केंटीन में इतने में खाते हैं बाहर इतने में मिलता है केंटीन में इतने में मिलता है यहाने पता नहीं बाहर नोट लिए जाते थे आपने निर्णे किया सब के लिए समान रेट होंगे केंटीन में और सांसदों ने कभी भी विरोध नहीं किया शिकायत भी नहीं किये और सभी सांसदों की बिना कारल इतनी फजेत करने वाले लोग मजे लेती थे उससे हम सब को आपने बचा लिया इसके लिए भी मैं आपका आभार वेखे करता हूँ आदे ने सभा पते जी ये बात सही है कि हमारे कई लोग सभा के जाए सतर भी हो, सोला भी हो, पंदरा भी हो संसद का नया भवन होना चाहिए इसकी चर्चा सबने की सामोई गुरूप से की एक स्वर सिकी लेकिन निर्णे नहीं होता था ये आपका नित्त तो है जिसने निर्णे किया चीजों को आगे बढ़ाया सरकार के साथ लेक बिखिंगे की और उसी का परणाम है कि आज देश को ये नया संसत भवन प्राप्त हुआ है अधेने सभापति जी एक संसत के नय भवन में एक विरासत का आउंस और जो आज़ादी की पहली पल थी उसको जीवन तरखने का हमेशा हमेशा हमारे मारदर्श्य ग्रूप में ये संगोल को यहां स्थापित करने का काम और अब प्रतिवर्श उसको सरिमोनियल इवेंट के रुक में उसको हिस्या बनाने का एक बहुत बड़ा काम आपके नेतृत्व में हुआ है जो भारत की आने वाली पीडियों को हमेशा हमेशा हमें आज़ादी की उस प्रफम पल के साथ जोड के रखेगा और आज़ादी की वो पल क्यों थी हमें वो याद रहेगा तो देश को आगे ले जाने की वो प्रणा भी बनी रहेगी उस प्रवित्र काम को आपने किया है आदेणिय सभापती जी ये भी सही है कि इस कालखन में जी ट्विंटी की अध्यक्स्ता का भारत को मिली भारत को बहुत सम्मान मिला देश के हर राज्य ने अपने अपने तरीके से विश्व के सामने भारत का सामर्थ है और अपने राज्य की पहचाम बहुँभी प्रस्तूत की जिसका प्रभाव आज भी विश्व के मन पर है उसके साथ आपके नेत्रुतों में जी ट्विंटी के तरह P20 का जो सम्मेलन हुआ और विश्व के अने एक देशों के speakers यहां आए और mother of democracy भारत किस महान परंपरा को लेकर के किस democratic values को लेकर के सदियों से हम आगे बड़े हैं वबस्ताएं बदली होगी लेकिन democratic मन भारत का हमेशा बना रहा है उस बात को आपने विश्व के speakers के सामने बख्खुबी प्रस्तुत की और भारत को लोकतांत्री की ववस्ताओं में भी एक प्रतिष्ठा प्राप्त कराने का काम आपके नेत्रूत में हुआ आदेने सभापती जी मैं एक बात के लिए आपका विशे सभिन्हंदन करना चाहता हूँ शायद हमारे सभिमानिय सांसदों का और मिडिया का भी उस तर्ब ध्यान नहीं गया है हम सम्विदान सदन जिसको कहते हैं जो पुरानी सांसद जिसमें महापुरुषों के जन्म जन्ति निमिक उनकी प्रतिमा को पुषप चड़ाने के लिए हम लोग इकत राते हैं लेकिन वह एक दस मिनिट का इवेंट होता था और चले जाते थे आपने देश भर में इन महापुरुषों के लिए वक्तुर्त्वस परदा निबंद्वस परदा का एक अभियान चड़ाया उसमें से जो बेस्ट ओरेटर होते थे और बेस्ट ऐसेज होते थे हर राजय से दो दो बालक उज़ दिन दिल्ली आते थे और उस महापुरुष की जन्वजाइनती के समय पुष्पवर्था के थे वो मोजूद आते थे देश के नेतावों के और बांद वे पुरा दिन भर रह करके उस पर अपना व्याक्षान देते थे वे दिल्ली के अलनेशान पर जाते थे वो संसद की गतिवीधियों को समझते थे यानि अपने ये निरंतर प्रक्रिया चला करके देश के लाखों विद्ध्यार्थियों को भारत की संसदिय परंपरा से जोड़ने का बहुत बड़ा काम दिला और ये परंपरा ये आपके खाते में रहेगी और आने वाले समय में हर कोई बड़े गर्व के साथ इस परंपरा को आगे बढ़ाएगा मैं इसके लिए भी आपक करता है अधनियत्यक जी संसद की लाइबरेली जिसको उप्योग करना चाहिए वो कितना कर पाते थे वो तो मैं नहीं कह सकता हूं लेकिन आपने उसके दरवाजे सामान्य व्यक्ति के लिए खोल जान का ये खजाना परंपराओं की विरासत उसको आपने जन सामान्य के लिए खोल करके बहुत बड़ी सेवा की है मैं इसके लिए भी आपका रुदय से अविनंदन करता हूं पेपरलेस पार्लमेंट डिजिटलाइजेशन आपने एधनिक टेकनलोजी हमारी व्यवस्था में कैसे बने शुरू में कुछ साथ्यों को दिक्कत रही लेकिन अब सब इसके साथ आधि हो गए हैं सब मैं देखता हूं जब यहां बैटे हैं तो कुछ को कुछ करते रहते हैं तो आपने साउसदों की जागुरुक्ता उन्स सबका सयुक्त प्रयास मैं कह सकता हूं कि जिछके कारण 17 लोगसभा की प्रोड़क्टिविटी करीब करीम 97 परसंट रही है 97 परसंट प्रोड़क्टिविटी अपने आप में परसंदता का विशह है लेकिन मुझे विश्वास है कि आज जब 17 लोगसभा कि हम समाप्ति की तरफ बढ़ रहे हैं तब एक संक्तिल पर लेकर कि 18 लोगसभा प्रोड़म होगी कि हम हमेशा सत्व प्रतिशत से जादा प्रोड़क्टिव वाली हमारी अर उसमें भी साथ सत्रम सौ प्रतिशत से भी जादा प्रोड़क्टिविटी वाले यह भी अग मैंने देखा आपने रात रात बैट बढ़ करके भी और सांसरों के मन की बात को आपने सरकार के धान में लाने का फरपूर प्रयास किया मैं इन सभलता के लिए सभी मानने सांसरदाव का और सभी फ्लोर लीडर्स का भी रुदाईश्य आभार और अभिलंदन विक्त करता हूं पहले सत्र में 17 वी लोक्षभा के पहले सत्र में दोनों सदन ने कि अपने आप में रेकोर्ड है और एक नएने बेंचमार्क सवत्रभी लोक्षभा ने बनाए है अधनी अधिक जी आजहादी के 75 वर्ष पुरा होने का उत्सव हम सब को कितना बड़ा सवभाग है मिला कि ऐसे आउसर पर हमारे सदन ने अत्यंद भात्वुण कामों को नेत्रुत्व किया हरस्थान पे हुआ शायद ही कोई सांसर ऐसा होगा कि जिसने आजहादी के 25 वर्ष को लोकोत्सव बनाने में अपने अपने खेत्र में भुमी का अदाने की है यानि सच मुच में आजहादी के 25 वर्ष को देश ने जी भरकर के उत्सव से बनाया और उसमें हमारे मान्य सांसदों की और इस सदन की बहुत बड़ी भूमिका रही है हमारे समिधान लागू होने के 55 वर्ष ये भी अवसर इसी समय इसी सदन को मिला है इसी सभी मान्य सामसर्दों को मिला है और समिधान की जो भी जिम्मिवारिया उसकी शुरूआ तिहां से होती है और उनके साथ जुड़ना आई अपने आप में बहुत बड़ी प्रेरख है आदनिया देख जी इस कारकाल में बहुती रिफॉर्म्स हुए है और गेम चेंजर है 21 सदी के भारत की मजबूत नीव उन सारी बातों में नजर आती है एक बड़े बड़लाव की तरफ तेज गती से देश आगे बड़ा है और इसमें भी सदन के सभी साथियों ने बहुत ही उत्तम मारदर्शन किया है अपने हिसेदारी जताई है और देश हम संतोष से कह सकते हैं कि हमारी अनेक पीडिया जिन बातों का इंतजार करती थी कि ऐसी बहुत से काम कि इस सत्रवी लोग सभागे माध्यम से पूरे हुए पीडियों का इंतजार करतों कि अनेक पीडियों ने एक समिधान इसके लिए सपना देखा था लेकिन हर पल वो समिधान में एक दरार दिखाई देती थी एक खाई नजराती थी एक और चूपती थी इसी सदय ने हारा तीन सो सट आर्टिकल तीन सो सब्सक्राइब के पूर्ण रूप को उसके पूर्ण प्रकास के साथ उसका प्रगटी करह हुआ और मैं मानता हूँ जब समिधान के 75 वर्ष हुए है जिन जिन महापुरुस्वा ने समिधान को बनाया है उनकी आत्मा जहां भी होगी जुरूर हमें आशरवाद देते हों यह काम हमने पूरा देता है कि कश्मीर के भी जमु कश्मीर के लोगों को सामाजिक ज्ञाय से बंचीत रखा गया था आज हमें संतोस हैं कि सामाजिक ज्ञाय का जो हमारा कमिट्मेंट है वह हमारे जम्मी कश्मीर के भाई बहनों को भी पहुचा करके हम आज एक संतोस के अनुरूती कर रहे हैं अधनिये अध्यक जी आतंगवात नासूर बनके देश के सीने पर गोलियां चलाता रहता था माभारती की धरा आए दिन रक्त रंजीत हो जाती थी देश के अनेक वीद पूनहार लोग आतंगवात के खारण बली चड़ जाते थे हमने आतंगवात के विरुद सक्त कानून बनाए इसी सदन ने बनाए मुझे पक्का विश्वास है कि उसके खारण जो लोग ऐसी समस्याओं का जूजते हैं उनको एक बल मिला है मान्शिक रुप के उनको चाहां कॉन्फिनस बढ़ा है और भारत को पूनह रुप से आतंगवात से मुक्ति का उसमें एक ऐसास हो रहा है और वो सपना भी सिद्ध होके रहेगा हम पच्चतर साल तक अंग्रेजों की दिवही दंड सहिंता में जीते रहें हम कर्व से कहेंगे देश को नई पीडी को कहेंगे आप अपने पोते-पोती को कह सकेंगे गर्व से कि देश पच्चतर साल भले दंड सहिंता में जीया लेकर आपका एक बात के लिए और अभिनदर करना चाहूंगा कि नया सदन इसकी भव्यता वगेरे तो हाई ही लेकिन उसका प्रारंब एक ऐसे काम से हुआ है जो भारत की मूलभूत मानेताओं को बल देता है और वो नारी शक्ति बंदन अधिनिया जब भी जब भी इस नए सदन की चर्चा होगी तो नारी शक्ति बंदन अधिनियम इसका जिक्र फुटकर के जने एक और भले ही वो थोटा सत्र था लेकिन दुर्गामी दिनरव करने वाला सत्र था इस नए सदन की पवित्रकता का एहसांस उसी पल शुरू हो गया था जो हम लोगों को एक नई शक्ति देने वाला है और उसी का पड़णाम है कि आने वाले समय में जब बहुत बड़ी मात्रा में यहां हमारी मात्राए बहने बैठी होगी देश गवरों के अनुक्राइब तीन तलाग कितने उतार चड़ाव से हमारी मुस्लिम बहने इंतजार कर रही थे अधालतों ने उनके पक्षमें निर्णे किये थे लेकिन वो हक उनको प्राप्त नहीं हो रहा था मजबूरियों से गुजारा करना पर रहा है कोई प्रकट रूप से कहें कोई अप्रकट रूप से कहें लेकिन तीन तलाग से मुक्ति का बहुत महत्वपुर्ण और नारी शक्ति के सम्मान का काम सत्रहवी लोकसभाने किया है सभी मान्य साउसद उनके विचार कुछ भी रहे हो उनका निर्ने कुछ भी रहा हो लेकिन कभी ने कभी तो कहेंगे कि हां इन पेटियों को न्याय देने का काम भी करने करमें हम वहां बोल भी पीडियों से होता है अन्याय हम दे पुरा किया है और वो बहने हमें आशिरवात दे रहे हैं आधनिया अध्यक जी आने वाले पचीस वर्ष हमारे देश के लिए बहुत महतुप है राजनीती की गहमा गहमी अपनी जगा पर है राजनीती क्षेतर के लोगों की अपनी आशा आकांग्षा अपनी जगा पर है लेकिन देश की अपेक्षा देश की आकांग्षा देश का सपना देश का संकल्प ये बन चुका है पचीस साल वो है जो देश इच्छिद परणा गोश्रा होने के पहले लोगों को सामर्थ नजर नहीं आया था चाहे स्वदेशी आंदुलन हो चाहे सत्याग्रें की प्रमपरा हो चाहे नमक का सत्याग्र हो उच समय तो घटना च्छोटी लगती थी लेकिन 1947 वो 25 साल का कालखन उसने देश के अंदर वो जजवा पैदा कर दिया था हर व्यक्ति के दिल में वो जजवा पैदा कर दिया था कि अब तो आजाद होके रह रहा है मैं आज देख रहा हूं कि देश में वो जजवा पैदा हुआ है हर गली महलने में हर बच् कि पचीज साल में हम विक्सित भारत बना करें। इसलिए ये पचीज साल मेरी दोयस की युवा शक्ति के अत्यनत महत्पुर्ण का अलखन है। जो जूड़ भी नहीं पाएंगे और जीवित होंगे तो फल तो जुरूब खाएंगे। ये मेरा। अधर नियतिक जी, पांच वर्ष युवाओं के लिए बहुत ही अइतिहासिक कानून भी बने हैं। व्यवस्था में पारदर्सी तालाकर युवाओं को नए मोके दिये गए हैं। पेपर लीग जैसी समस्या जो हमारी युवाओं को चिंतित करती थी, हमने बहुती कठोर कानून बनाया है। ताकि उनके मन में जो सवाल या निसान था और उनको व्यवस्था कि प्रति उनका घुसा था। उसको एड्रेस करने का सभी मान्य सांसदों ने देश के युवाओं के मन के भाव को समझ करके बहुती महतोपुन नेने किया है। आधनिय देख जी यह बात सही है कि कोई भी मानवजात अनुसंधान के बिना आगे नहीं बढ़ सकती है। उसको नित्य परिवर्तन के लिए अनुसंधान अनिवाद्य होते हैं। और मानवजात का लाखों साल का इतिहास गवा है। कि हर काल पर अनुसंधान होते रहे हैं, जीवन बढ़ता चला गया है, जीवन का विश्तार होता गया है। इस सदन ने विधिवत रूप से कानूनी व्यवस्था खड़ी करके अनुसंधान को पोच्छान देने का बहुत बढ़ता है। लेकिन इसके परणाम बहुत दुरगामी होने वाले हैं। और इतना बड़ा महत्रपुन काम यह 17 वी लोग सभाने किया है। मुझे पक्का विश्वास है देश की वाशक्ति में। इस व्यवस्था के कारण दुनिया का रिशर्च और का एक हब हमारा देश बन सकता है। हमारा देश की वाके टालेंट ऐसी है। आज भी दुनिया की बहुत कंपनी ऐसी हैं। जिनके इनोवेशन के काम आज भी भारत पे हो रहे हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा हब बनेगा। यह मेरा पुरा विश्वास है। अधनिया अध्यक जी। इक इस भी सदी में हमारी बेशिक नेड़्स पुरी थरा बदल रही है। कल तक जिसका कोई मुल्य नहीं था, कोई ध्यान नहीं था, वो आने वाले हो है। भात अमुल्य बन चुका है। जैसे डेटा पुरी दुनिया में चर्चा है। daya का सामरथे क्या होता है हमने data protection bill ला करके पूरी भावी PD को सुरचित कर दिया है पूरी भावी को एड नया सक्त्र हमने उसके हाथ मिर दिया है जिसके आधार पर वो अपने भविश को बनाने के लिए इसका सही augment करें गे और Digital Personal Data Protection Act ये हमारी 21 सदी की पीडी को और दुनिया के लोगों को भी भारत के इस एक्ट के प्रतिरूची बनी हुई है दुनिया के देश्ट उसका अध्यान करते हैं अपने अपना नहीं नहीं व्यवस्तान उकुल करने के लिए प्रयास को रहे हैं और data का उपयोग कैसे हो उ इसकी भी उसमें गाइडलाइन से हैं एक प्रकार से प्रोटेक्शन का पूरा प्रमंद करते हुई है इसका सामर्थ कैसे आए जिस डेटा को लोगों को गोल्ड माइन कहते हैं न्यू ओई कहते हैं मैं समतना वो सामर्थ भारत को प्राप्त और भारत इस शक्तिये इसलिए हैं क्योंकि विवीद्रताओं से भरा हुआ देश है हमारे पांच जिस प्रकार की जानकारिया और हमारे साथ जुड़े हुआ डेटा जो जनरेट होता है सिर्व हमारे रेल्वे प्रसेंजर्स का डेटा को देख ले दुनिया के लिए बहुत बड़ा संसोधन का भीशे बन स उसकी ताकत को हमने पहचान करके इस कानुरी ववस्ता को दिया है अधनिया अदेख जिए जल थल नब इस सदियों से इन शेत्रों की चर्टा चली है लिगराब समद्री शक्ति और स्पेश की शक्ति और साइबर की शक्ति ए ऐसी त्रिवीश शक्तियों का वुकाबला से गुजर रहा है और विश्त जी इस प्रकार जी विचारे प्रभाद करने का प्रयात कर रहें तब इन खेत्रों में हमें सकारात्मक सामर्थ भी प्यदा करना है और नकारात्मक शक्तियों से अपने आपको हर चनोत्रियों को चनोत्र लेने का सामर्थ भी बनाना है और उस देश ने जो आर्थिक रिफाउम किये है उसमें सत्रवी के लोग सभागे सभी मान्य सांसदों कि बहुत बड़ी भूमी का रही है बीते वर्षों में हजारों कम्प्लाइंसिस बेवजय हम जन्ताचे नार्थन को ऐसी चुजों में उल्जाय रखा गवनन्स की एक ऐसी विक्वित बेवस्ता है विक्षित हो गई उसमें से मुक्ति दिलाने का बहुत बड़ा काम हमारे यहां हुआ है और इसके लिए भी इस सदन का में आखायरी यानि इस प्रकार के कम्प्लाइंसिस के बोज में सामानी बड़ती तो दब जाता है और मैंने तो एक बार लाल के लिए से भी कहा था हम जब मिनिमम गवर्मेंट मैक्सिमम गवर्णस कहते हैं मैं दिल से मानता हुआ कि लोगों की जिन्दगी में से जितना जल्द सरकार निकल जाए उत्रा ही लोग तंतर का सामर्त करें रोज मरा की जिन्दगी में हार डगर पे एक सरकार टांग क्यों वड़ा है हां जो अभाव में हैं उसके लिए सरकार हर पल मोजूद हो लेकिन सरकार का प्रभाव उसकी जिन्दगी को ही रुकावट बना दें ऐसी लोग तंतर नहीं हो सकता है और इसलिए हमारा मकसद है सामान ये मानवी की जिन्दगी से सरकार जितनी हड़ जाए कम से कम उसके जिन्दगी पे सरकार का नाता रहे वैसा समरुद्ध लोग तंतर दुनिया के सामने हमने आगे बढ़ाना चाहिए उस अपने को पूरा करेंगे अधनिया सव अध्यक जीट कंपनीज एक्ट लिम्टें लाइबिलिटी पार्टरशिप एक्ट साथ से अधिक गैर जरूरी कानूनों को हमने हताया है इसके लिए यह बहुत बड़ी आवश्यक्ता थी क्योंकि हब देश को आगे बढ़ना है तो बहुत सारी रुकावटों से भारान अपड़ेगा हमारे कानों तो ऐसे है छोटी छोटे कानों से जेल भर्दवस यहां तर की फैक्टरी है और उसके सवचाले को छे मेने में एक बार अगर वाहिट वास नहीं किया है तो उसके लिए जेल थी वो कितरी बड़ी कंपनी का मालिक क्यों नहीं हो अब यह जो एक प्रकार की जो अ उन लोगों की आइडियोलोजी और देश में एक तुमार साही का जमाना उनसानों से मुक्ति दिलाने का हमें भरोसा होना चाहिए भई वो करेगा आग वो लोगों के गरों में लिप्ट होती है वो सोसाइटी फैट वाले लोग अपने लिप्ट रिखे पर रिपर करते ही है तो यह जो समाच पर नागरिक पर भरोजा करने का काम दहुत तेजी से बढ़ाने का काम सत्रवी लोग सभाने किया है और विसके लिए चशे जंविश्वास एक्ट मैं समता हूंoten एक सो अस्ष्य से जादा परावधान डी-क्रिमिनलाइज करने का का काम क्या है जो मैं कहा है छोटी-छोडी बात में जन में डाल देना रिए डी-क्रिमिनलाइज करके हमने नागरिको ताकत दि है वो इसी सदन बढ़ даже कारून उस दिशा में भी इसी मान्य पर बड़ी क्या आकста जो हमेशा होश्य पर था किनारे पर थे जिनको कोई पूस्ता नहीं था सरकार होने का उनको एहसास हुआ है हाँ सरकार है मैं जब कोविड में मुफ्त इंजेक्शन मिलता था उसको भरोसा होता था सरकार होना का उसको एसास होता है और यही तो सामान ने मानवी के जिन्दगी में बहुत आवश्यक होता है वो असा है का होगा कि स्थिति पादाने होनी चाहिए ट्रांसजेंडर समभूदा रहे हैं अपमानित मैं सुष करता है और जब बार बार वो अपमानित होता था तो उसके अंदर भी विक्रुतियों के संभावनाय बढ़ती रहती थी और ऐसे विश्यक्र सब लोग दूर भागते थे सत्रवी लोग सभागे सभी मानने सामस्दों ने ट्रांसजेंडर के पतीवी संवेदना चटाई और उनके जीवन में भी बहतरीन जिनगी बने और आज दुनिया के अंदर जब भारत ने ट्रांसजेंडर के लिए काम है जो नेने किया है इसकी चर्चा है दुनिया को अब हम कहते हैं हमारे यहां इवन हमारे माता बहनों के लिए प्रेग्नेंसिंग लिए 26 विक्की डिलीविके समय के छुटी धुनिया के समरुद्धे देशों को भी अस्वर होता है अच्छा यानि यह प्रोग्रेशिव निनाय यहीं पर हुए है इसी 17 वी लोग सबाब हुए हमने ट्रांस जेंडर को पहचान दी है अब तक करीब 16-17,000 ट्रांस जेंडर को आइडिन रिकार दिया गया है ताकि उनकी जीवन को और मैंने देखा अब तो मुद्रा युजना से पैसे लेकर के छोटा-पोटा वो बिद्नेस करने लगी है वो कमाने लगी है पदमा है वो प्रकार से जूड़ी अनेक योजनाओं का लाब जो अब तक उनको मिलता ने लिए मिलना प्रारम हुआ है वो संवानिय जिन्नगी है अधरिया देख जी है बहुत विकट काल में हमारा समय गया तो कि गेड़ दो साल कोवीड ने हमारे पर बहुत बड़ा दबार लेकिन उस सत्रवी लोकसभा देश के लिए बहुत उपकारग रही हैं बहुत अच्छे काम किये हैं लेकिन इस समय हमने कई साथियों को भी खो दिया है हो सकता है अगर आज वो हमारे बीच होते तो आज इस विजाईस हमारे में मौजूद होते हैं लेकिन बीच में ही कोवीड की कानन हमें बहुत होनार साथियों को खोना पड़ा उसका दुख हमेशा हमेशा हमारे रहेंगे अगर यह देखें सत्रवी लोकसभा का यंतिम सत्रव और अन्तिम अवर ही समझ लीजिए है लोक तंत्रव और भारत की यात्रा अनंत है अनेक और यह देश किसी परपच के लिए है उसका कोई लक्ष है तो पूरी मानवजात के लिए है आश्री अर्विंदो ने देखा हो जाय स्वामी विवेक अनंजे ने देखा हो लिकिन आज उन शब्दों में उस वीजन में सामर्त हो था वो हम आखों के सामने देख पा रहे हैं दिनिया जिस प्रकार से भारत के महत्मय को स्विकार कर रही है भारत के सामर्थ को स्विकार लगी है और उसको इसी आत्रा को हमें और स्वक्तिय के साथ आगे बढ़ाना है अधरने अध्यक जी चुनाव बहुत दूर नहीं है कुछ लोगों को थोड़ी के अपरायट रहती होगी लेकिन ये लोग कंदर का सहच आवश्यक पहलू है हम सब उसको गर्व से सुटार करते हैं और मुझे भी स्वाथ है कि हमारे चुनाव भी देश की शान बढ़ाने वाले लोग तंत्र की हमारी जो परंपरा है पुरे विश्व को अचंबित करने वाले अवश्य रहेंगे ये मेरा पक्का भी स्वाथ मैं सभी मान्य सांसदों का जो सहयोग मिला है जो निरने हम कर पाए हैं और कभी कभी हमले भी इतने मज़ेदार हुए हैं कि हमारे भीतर की शक्ती भी खिल करके निकली है और मेरा तो परमात्मा की गुर्पा रही है कि मुझे जो सुनोती आती है तो जड़ा और आनन्द आता है हर सुनोती को हम सांगा कपवाए है बड़े आत्म इस्वाफ और विस्वाफ के सादम चले है आज राम मंदीर को ले करके इस सदन ने जो प्रस्ताव पारित गिया है विदेश की भावी पीदी को इस देश को गुल्यों पर भरवर करदे की संवेधानिक शक्ती देगा यह सही है कि हर किसी में यह सामर्त नहीं होता है कि ऐसी चुजब है तो कोई हिम्बत दिखाते हैं कुछ लोग मैदान छोड़के बाग जाते हैं लेकिन फिर भी भविश्य के रेकोर्ड को देखेगे तो आज जो बाते रखी गई है उसमें संवेधना भी है संकल्प भी है सहनुहूती भी है और सबका साथ सबका विकास के मंत्र को आगे बढ़ेना का उसमें तत्व है भूरे दिन कितने ही क्यों न गए हो हम भावी पीडी के लिए कुछ न कुछ अच्छा करते रहेंगे यह सदन हमें वो प्रेणा देता रहेगा और हम सामुहिक कुछ संकल्प से सामुहिक शरक्ति से उत्तम से उत्तम परणाम भारत के नवजवान पीडी की आशा अतौंक्षा के अनुसार करते रहेंगे इसी विश्वास के साथ फिर एक बार आपका भार प्रकर करता हूँ, सभी मान्यें सामसाद मोगावा हां कंग स्था अनुषा कर